कोरोना जब से हमारे देश में आया है तब से एक गहरा संकट हमारे देश में है। हमारे देशवासी, हमारे देश के पुलिस, हमारे राजनेता सारे इस युद्ध में लगातार पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। आज हमारे साथ कोरोना संकट के इस काल में परिचर्चा में मौजूद हैं bhagalpur के युवा कवि, बिहार के युवा कवि नीतीश कुमार उपाध्याय। नीतीश जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है silk tv में। हम आपसे जानना चाहते हैं, जहां पुलिस प्रशासन, जहां बिहार सरकार पुरजोर कोशिश कर रही है कि लोग घरों में रहें, लॉकडाउन का पालन करें, कोरोना को हराएं, वहीं लोग इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं हैं। लोग को लॉकडाउन का पूरा मतलब नहीं पता है। आप क्या कहना चाहेंगे bhagalpur वासियों को कि लॉकडाउन का किस तरीके से पालन किया जाए और कोरोना युद्ध कैसे जीता जाए?
जी, सबसे पहले जब हम लोग डिजास्टर मैनेजमेंट, आपदा प्रबंधन की बात करते हैं, चूँकि कोरोना एक प्रकार का आपदा है, तो हम लोग इसमें एक अध्याय पढ़ते हैं कि सूचना एवं संचार। तो सबसे पहले तो हमें सही और सटीक जानकारी जो चीज़ों की मिलनी चाहिए, इसके लिए आप तमाम मीडिया बंधु, आप तमाम silk tv के आपको और आप सभी सभी व्यक्तियों को, विशेष करके पत्रकार बंधु जो इस काल में भी लोगों को आगाह कर रहे हैं और यहाँ तक मेहनत कर रहे हैं, आप लोगों को धन्यवाद ज्ञाप ज्ञापित करता हूँ और आप लोगों का आभार व्यक्त करता हूँ। लॉकडाउन के इस काल में देखिए, हम पाएंगे कि शत्रु अदृश्य है। ऐसा नहीं है कि हमने सामना नहीं किया है। हमने विश्व विजेता सिकंदर को यहाँ से हरा कर भेजा है। हमने लौटाए सिकंदर सर झुकाए मात खाए, हमसे भिड़ते हैं वो जिनका मन धरा से भर गया है। ये एक पंक्ति है। तो ऐसा बात नहीं है कि हम लोगों ने आज तक विपत्ति से हम लोग हम लोगों ने लड़ाई नहीं लड़ी है, लेकिन आज शत्रु अदृश्य है। ये सबसे बड़ी समस्या है कि शत्रु अदृश्य है और इस चीज़ को हम लोगों को सबसे पहले समझना होगा। और bhagalpur के लोगों से एक विशेष विनती है कि बिहार के लोगों से और देश के लोगों से जो मुझे सुन पा रहे हैं, आप सबसे विनती है कि इस अदृश्य शत्रु को हराने के लिए, इस अदृश्य शत्रु को हराने के लिए हमें आत्मसंयम, आत्म अनुशासन एवं धैर्य का परिचय देना होगा, जो बेहद जरूरी है। अगर हम अनुशासित होंगे, देखिए आप एक बटे एक सौ तीस करोड़ हैं, अगर जब जब देश ने अपने बेटों से बलिदान मांगा है, चाहे वो वक्त आज़ादी का हो या उसके पहले का हो या उसके बाद का, का हो, जब जब माँ ने, भारत माँ ने अपने बेटों का शीश मांगा है, तो तब तब हमारे यहाँ बेटे पीछे नहीं हटे हैं, तब तब वो आगे आए हैं और देश के लिए अपनी आहुति दी है। आज हमसे हमारी माता, हमारी माँ भारती, हमारी मातृभूमि हमसे घर में रहने की मांग कर रही है, हमें लॉकडाउन की मांग हमसे हमारी माता आज कर रही है। तो मैं कर रहा हूँ, आप कर रहे हैं, और उम्मीद है कि आप सभी लोग इस बात को समझेंगे कि इसके अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं है। हम अपने घरों में सुरक्षित रहें। और एक छोटी सी घटना है, चूँकि आप लोग पत्रकार हैं, जानते होंगे, दिल्ली में एक व्यक्ति जब अपने घर आया और उसे कोरोना था, उसने जांच नहीं कराई होगी या जो भी समस्या, मुझे तो जानकारी कम है, लेकिन उसके चलते उसकी माँ की मृत्यु हो गई। पता चला कि माँ को कोरोना पॉजिटिव है और माँ की मृत्यु हो गई। सोचिए उस बेटे को कितना दुख हुआ होगा कि उसके कारण उसकी माँ की मृत्यु हो गई। तो हमें समझना ये होगा कि हम इस सोसाइटी के एक बहुत बड़े हिस्से हैं, हम एक बटे एक सौ तीस करोड़ हैं, हम लड़ेंगे, देश लड़ेगा और देश जीतेगा।
आपसे ये बात जानना चाहेंगे कि जहां युद्ध लगातार पिछले एक महीने से जारी है, हमारे कोरोना योद्धा लगातार कोरोना को मात देने के लिए अपने तरफ से लगातार कड़ी मेहनत कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये छोटी-छोटी असावधानी, जैसे कि कोई काम के लिए घरों से बाहर निकल जाना या फिर यूं ही मटरगश्ती करने सड़कों पर निकल जाना, आपको क्या लगता है कि इतनी बड़ी युद्ध में ये छोटी-छोटी असावधानी कहीं ना कहीं हमें हार का सामना करा सकती है?
जी देखिए, सबसे बड़ी बात है कि जहाँ तक आपने कहा कि जो कोरोना वॉरियर्स हैं, जो डॉक्टर, पत्रकार, सैनिक, पुलिस, प्रशासन जो हमारी सेवा में और जनप्रतिनिधि समाज के खास करके, उन्हें भी आज नहीं भूलना चाहिए। जिस प्रकार से अंगराज करने की इस दानवीर धरती पर जो लोग आज अपने आस पड़ोस के लोगों के लिए जित मेहनत कर रहे हैं, तो ये सब बातें ठीक है, लेकिन आपको ये भी मानना है कि आज सारा वतन लाम पर है, जो जहाँ पर है वतन के काम पर है। तो आप अब लोग ये देखने निकल जाते हैं कि रोड पे आदमी कितना निकला हुआ है, ये देखने के लिए निकल जाते हैं, तो ये चीज़ अच्छी नहीं है, ये एक विकृत मानसिकता की पर, परिचायक है, परिचय है। तो इस बात पर हम लोगों को, युवा को, विशेष तौर पे भारत युवा देश है, युवा को जागृत होना होगा कि हम घर में रहें, हम अपने आसपास के लोगों को घर में रहने के लिए आगाह करें, हम अपने परिवार के लोगों को घर में आगाह करें और सावधानी हटी दुर्घटना घटी, ये पंक्ति हम सभी जानते हैं। अगर हम ये देखने निकल जाएं कि रोड पे कितने लोग निकले, मटर गश्ती करने निकल जाएं, तो मैं पुलिस प्रशासन के लोगों से भी आग्रह करता हूं कि ऐसे मंचलों पर सख्ती के साथ उस कार्रवाई की जाए। किसी प्रकार की अराजकता इस, इस बड़ी लड़ाई में आज तक इतने युद्ध हुए हैं, विश्व युद्ध हुए हैं, कभी ट्रेन का संचालन बंद नहीं था। तो हमें ये बात ध्यान में रखना चाहिए कि ये वक्त बड़ा ही नाजुक है, हम पर हमले दर हमले हैं, दुश्मन का दर्द यही तो है, हम हर हमले पर संभले हैं और इस हमले से भी हम लोग संभलेंगे। और आज पूरा विश्व, आज डब्ल्यू एच ओ, अमेरिका, आज जो एक महाशक्ति थी, आज सभी भारत से आशा लगाए बैठा है, आशा की चादर बिछाए बैठा, संपूर्ण विश्व बैठा है कि भारत आज देश को नेतृत्व दे रहा है। और यही स्वामी विवेकानंद का जो एक सपना था, कलाम का जो सपना था कि भारत एक वक्त विश्व गुरु, भारत एक वक्त विश्व गुरु बनेगा, तो वो सपना साकार तब हो सकता है जब हम संयमित रहें। और इसमें बहुत सारे अवसर हम लोगों को मिलेंगे। हम की अवसर ये है कि आज देखिए अमेर, अमेरिका की अर्थव्यवस्था बहुत ऊपर थी हम लोगों से, आज वो भी डाउन हुई। हम तो जो थे जहाँ थे डाउन थे, अच्छी बात है। आज संपूर्ण विश्व नीचे उतरा है। और मैं आप लोगों से, पत्रकार बंधु हैं, ये बात दूर तक जाए, यहाँ से मैं आप लोगों को एक घोषणा करता हूँ कि ये कोई भी जब बीमारी डेंगू हो, कोई भी जब अंधेरा होता है तो वो छटता है, सूरज उगता है। मैं ये विश्वास दिलाता हूँ कि हमारी और आपकी मेहनत से कोरोना का हार निश्चय है और जब यह सवेरा होगा तब भारत विश्व गुरु की ओर अग्रसर होगा। क्योंकि मैं कारण बताता हूँ आपको, क्योंकि आज अमेरिका और संपूर्ण विश्व की अर्थव्यवस्था डाउन है, सौ से सब जीरो आ गए हैं। हम तो ज, हम तो जहाँ थे थे ही। अब जब यहाँ से बढ़ने की बात है कि हम लोग कैसे विश्व गुरु बनेंगे, तो यहाँ पर आप देखिए कि हमारे पास उपजाऊ भूमि है, हमारे हम पशुपालन में दुनिया के श्रेष्ठ लोग हैं, हमारी रक्षा बजट अन्य देशों की रक्षा बजट से कम है, तो यहाँ पर एक संभावना, एक बड़ा अंतर पैदा हो रहा है, भारत विश्व गुरु बनेगा। लेकिन ये तब जब हम आत्मसंयमित होंगे, जब हम धैर्य का पालन करेंगे।
देखिए, आप युवा कवि हैं, जो आपका संदेश होगा वो समाज में बहुत युवाओं को प्रेरित करेगा। अभी जो संकट का घड़ी है, जो संकट का समय चल रहा है, इसमें हमारे शहर के काफ़ी युवा वर्ग समाज सेवा के लिए आगे आ रहे हैं। गरीबों को, असहाय ज़रूरतमंदों को राशन दिया जा रहा है, उनको मास्क दिया जा रहा है, सैनिटाइजेशन किया जा रहा है। पर इस समाज सेवा के दौरान कहीं ना कहीं जो युवा वर्ग है वो सोशल डिस्टेंसिंग को भूल जा रहे हैं। जहाँ कहीं भी आप देखिएगा कि राशन सामग्री का वितरण हो रहा है तो वहाँ पर 200 की भीड़ है, सोशल डिस्टेंसिंग का जरा भी ख्याल नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये समाज सेवा करना समाज को पीछे नहीं ले जा रहा है, आपको क्या लगता है?
देखिए, आपदा प्रबंधन का मतलब है कि हम आपदा से लड़ाई लड़ रहे हैं। अगर हम समाज सेवा के नाम पे जैसे अगर हम मान लिया जाए कि मैं किसी को भोजन देने जा रहा हूँ, मैंने दस लोग को भोजन वितरण किया और या मैं कोरोना पॉजिटिव हूँ या उनमें से कोई हो और उस दस से फिर सौ में और फिर फैल गई, तो ये हरकतें बहुत गलत है। आप जो भी चीज़ करें एक कायदे से करें, क्योंकि आप केमिस्ट्री पढ़ें, आप फिजिक्स पढ़ें और आप देश का कानून पढ़ें, संविधान पढ़ें, जब जब आप कानून तोड़ेंगे तब तक आपको इसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। और यह भी एक तरह से है कि हम लोगों ने जो प्रकृति के साथ अनावश्यक छेड़छाड़ अपनी ज़रूरतों को पूरा करने में की है, उसका भी ये परिणाम। और आज भी अगर हम अनावश्यक छेड़छाड़ करेंगे, आज भी अगर हम चीज़ों को नहीं समझेंगे तो इसका परिणाम बहुत बुरा होगा, हमें भुगतना पड़ेगा। और आप देखिए, इटली जैसा शक्तिशाली देश, अमेरिका जैसा शक्तिशाली देश, आज उनके लाश को कंधा देने वाले लोग नहीं मिल रहे हैं। इटली कह रहे हैं कि आप साठ साल से ऊपर हैं तो आप अपने घर में ही मर जाइए, आप हमारे पास मत आइए। तो आप स्थिति की भयावहता को समझिए, आप मेडिकल के क्षेत्र में बहुत नीचे हैं। इटली विश्व का दूसरा स्थान रखने वाला देश है, जब उसकी स्थिति ऐसी हो सकती है तो अगर हम असावधानी, बस हमारी लड़ाई ये है कि हम सावधानी से जीत सकते हैं। तो मैं युवा से खास करके कड़वी बात कहना चाह रहा हूं कि हम लोगों को मक्कारी देश से आज नहीं करनी है, हम लोगों को पृथ्वीराज के सामने जयचंद हम लोगों को नहीं बनना है। तो इस पर भी मैंने एक पंक्ति भी लिखी थी, मैं अभी आप लोगों को जब उस पर आऊँगा तो मैं सुना भी दूंगा।
तो अभी हम लोगों को है कि देश के साथ हमारी मातृभूमि के प्रति हमारा प्रेम यही है कि हम घर में रहें, अनुशासन में रहें, और जब हम चीज़ बांट भी रहे हों तो हम अनुशासन का पालन करें। और मैं सरकार से और प्रशासन से विशेष आग्रह करूंगा कि जहां पर भी इस प्रकार की जमघट होती है तो वहां पर विशेष ध्यान रखा जाए। तो इसके लिए प्रशासन को इसके लिए काम करना चाहिए, आग्रह है प्रशासन से।
हम्म, हिंदुस्तान विश्वगुरु बनेगा, मतलब इसमें कोई दोहराए नहीं है, पर ये छोटी छोटी भूल कि हम फैंटम हैं, हम सड़क पर निकलेंगे, हमें भूत नहीं आता, हमें कोरोना क्या आएगा, मतलब ये जो छोटी छोटी भूल है, ये जो छोटे छोटे संवाद हैं, ये बिहार में खास करके छोटे छोटे शहरों में, bhagalpur में या आसपास के छोटे क्षेत्रों में ज़्यादा सुनने को मिलता है। तो क्या लगता है आपको, कहीं ना कहीं एजुकेशन या शिक्षा हमें इस कोरोना की लड़ाई में पीछे धकेल रहा है? यदि हमारा साक्षरता दर ज़्यादा होता बिहार में, ज़्यादा शिक्षित लोग होते, तो इस लड़ाई में हम ज़्यादा अव्वल तरीके से अपना रिजल्ट पाते। क्या लगता है आपको?
देखिए, बात यह है कि हम लोग आत्मसंयमित हैं, लोग काम कर रहे हैं, और सिर्फ अगर हम ये समझते हैं कि बहुत अच्छे पढ़ाई लिखाई के साथ या बहुत अच्छी स्वास्थ्य सुविधाओं के साथ हम ये लड़ाई नहीं जीत सकते हैं। देखिए, जब राम वनवास गए थे, उतने उतना बड़े राजघराने का पुत्र जब वनवास गया तो चौदह साल वो भी एक कुटिया में रहे, एक जंगल में रहे, किष्किंधा में रहे, चित्रकूट में रहे। तो जब उतने बड़े राजघराने का राजपुत्र जब अपने आप को संयमित रख सकता है, एक जंगल में कुटिया में अपने आप को रख सकता है, तो ज़रूरत है कि हम राम के वंशज हैं, हम पुत्र हैं वहाँ उनके, तो हम भी, हमें भी ये सब चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। और ये बात ध्यान हो कि बहुत शिक्षित लोग जो विदेश में रहते थे, जो पढ़े लिखे थे, अमीर थे, कोरोना को लाया उसने है, भुगत गरीब रहे हैं, लेकिन जब किसी भी प्रकार की आपदा आती है तो मिल के लड़ना होता है। आज का वक्त हालात ये है कि लड़ाई मिलकर लड़नी है, लेकिन अलग अलग रहकर लड़नी है, तो इसका पूरा ख्याल रखें, यही विनती है सबों से।
आप युवा हैं, युवा वर्ग के लोग आपसे ज़्यादा प्रेरित होंगे। आपको नहीं लगता है कि आपका संदेश युवाओं को ज़्यादा प्रेरित करेगा किसी राजनेताओं के संदेश के मामले में, या फिर आप अगर संदेश देते हैं तो वो संदेश ज़्यादा प्रेरित करेगा, ज़्यादा प्रभावशाली रहेगा? आप कवि हैं, आप अपने कविता के माध्यम से हमारे देशवासियों को, हमारे शहरवासियों को कुछ संदेश दें, प्रेरित करें, मोटिवेट करें, ताकि आने वाला जो दिन है, जो आने वाला संकट का घड़ी है, जो हम लोग लड़ रहे हैं ये युद्ध, इसमें हम लोग जीत सकें, इसमें हमारी जीत हो। और भारत, चूंकि हम लोग हमेशा से ये डंका पीटते हैं कि भारत विश्वगुरु है, तो ये साबित करने का इससे बड़ा मौका नहीं मिल सकता है। यदि आप अपनी कविता के माध्यम से अपने देशवासियों को, अपने शहरवासियों को प्रेरित करते हैं, तो मुझे यकीन है कि युवा वर्ग के लोग समझेंगे और सुनेंगे भी। आप दो चार लाइन अपनी कविता के।
ये आप सभी का एक प्यार है लोगों का, आप लोगों का कि आप लोग चल के आए यहाँ तक हमसे बातचीत करने के लिए, और जो भी लोग हैं ये सभी का की मोहब्बत है कि मेरी आवाज़ वहाँ तक पहुँचती है। तो मैंने एक लिखित कविता मैंने एक तरह से लिखी है कि अभी हम लोग जब घर में हैं तो ये एक तरह से देखिए विद्यार्थियों के लिए सब चीज़ का एक पॉजिटिव वे है कि हम विद्यार्थी हैं, हम कवि हैं, हमारे पास वक्त है कि हम चिंतन करें, हम बैठे इस तरह के जो संत हैं, महात्मा हैं, भारत एक संत सनातन देश रहा है। तो मैंने लिखा था कि और यहाँ पर देखना है कि वक्त को समझने का कभी वक्त नहीं मिलता, वक्त को समझने का कभी वक्त नहीं मिलता, अभी वक्त मिला है वक्त को समझो, अभी वक्त मिला है वक्त को समझो। और मिलकर लड़े हैं जब तो दुनिया जीती है हमने, मिलकर लड़े हैं जब तब दुनिया जीती है हमने, अभी लड़ना अकेला है वक्त को समझो, अभी लड़ना अकेला है वक्त को समझो। और ये कोरोना क्यों आया और क्या सजा है कि ज़रूरत ज़रूरत की इस धुंध में, ज़रूरत की इस धुंध में अपराध कितने कर दिए हम लोगों ने, पेड़ काट दिए, जंगल काट दिए। अभी हम लोग देखते हैं कि चीते तेंदुए शहर में घूम रहे हैं, मुंबई दिल्ली जैसे शहरों में घूम रहे हैं। हम लोगों ने समझा कि ये पृथ्वी, ये माता सिर्फ हमारी है, लेकिन माता का वात्सल्य अपने सभी बच्चों के लिए होता है। अगर किसी माँ को पांच बेटे हैं तो पांचों के लिए उनका वात्सल्य बराबर, प्यार ममता बराबर की होती है। तो यहाँ पर रहने वाले जितने भी जीव जंतु कीड़े मकोड़े सब माता की संतान है और माता का वात्सल्य सब सबों के लिए बराबर है। जब बड़ा बेटा गलती कर रहा है, जब हम लोग बदमाशी कर रहे हैं, तो माँ ने हमें कान पकड़ के ऐठा और कहा कि अब जो है इसका तुम परिणाम भुगतो, परिणाम भुगतो। तो मैंने उसके लिए लिखा था कि ज़रूरत की इस धुंध में अपराध कितने कर दिए, ज़रूरत की इस धुंध में अपराध कितने कर दिए, ये इसका ही सिला है, वक्त को समझो। तो एक ये कविता लिखी थी मैंने। और जब मैंने इसमें लिखा था कि दिल्ली में जब हम लोगों ने देखा कि कोरोना कैसे फैला, जो जमाती वर्ग के लोग थे, जो जमात में थे, उन लोगों ने एक बड़ी गलती कर दी। देखिए किसी भी चीज़ को धार्मिक बनाना ठीक नहीं है, किसी भी चीज़ को आप हिंदू मुसलमान बनाकर कुछ लोग बातें ही ऐसी करते हैं कि लड़ाई रुके नहीं कभी हिंदू और मुसलमान की। तो कविता का ये धर्म नहीं है। कविता का धर्म ये है कि मंदिर में दाना चुगकर चिड़िया मस्जिद में पानी पीती, हमने सुना है राधा की चुनरी कोई सलमा बेगम सीती है। ये वो देश है जहाँ पर एक मुसलमान कवि लिखता है कि है राम के वजूद पर हिंदुस्तान को नाज, अहले वतन समझते हैं इनको इमाम हिंद। तो इस देश में कोई जाति धर्म की बात नहीं है। एक और घटना मुझे याद आ रही है कि एक मुसलमान बेटे को जब फांसी चढ़ रही थी तो वो रो रहा था, तो एक हिंदू बेटे जो उसके साथ फांसी पर झूल रहे थे, उसने उनसे कहा कि तुम फांसी से डर रहे हो? तो कहा कि नहीं, मैं फांसी से नहीं डर रहा हूँ, तुम्हारे यहाँ सात जन्मों का विधान है, तुम फिर जन्म लोगे और देश के लिए आहुति दोगे, हमारे यहाँ एक जन्म में ही जन्नत मिल जाती है, तो अब मैं दोबारा माता की सेवा के लिए नहीं आ पाऊंगा, इस बात का मलाल है। तो ये समरसता का देश है, लेकिन जो बदनाम करने की साजिश की गई है, तो मैंने उस पर लिखा था कि एक गरीब देखिए अपने आप को आज कैसे संयमित करके रखा है। आप लोग पंक्ति की दर्द और बात को समझें कि देश की रक्षा हेतु फांसी चूम झूले वीर, देश की रक्षा हेतु फांसी चूम झूले वीर, गान वंदे मातरम कर शीश झुकने दिया नहीं, और देश की रक्षा हेतु भूखे हम मर रहे, देश की रक्षा हेतु भूखे हम मर रहे, पर देश की आन बान शान को मरने दिया नहीं। और पुलिस सेना डॉक्टर और पत्रकार के सम्मान में, आप लोगों के लिए कोरोना वॉरियर्स के लिए पंक्ति है कि पुलिस सेना डॉक्टर और पत्रकार के सम्मान में भूख मर रहे बच्चों को भी घर से निकलने दिया नहीं, और घर की आशाओं, घर की आशाओं और परिवार की उम्मीदों से, घर की आशाओं और परिवार की उम्मीदों से लड़ लड़ाई कोरोना को समाज में सटने दिया नहीं। ये गरीब का बेटा करता है, एक किसान का बेटा जो फौज में जाकर शहादत देता है और जेएनयू और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में लोग पढ़ के देश विरोधी नारे लगाते हैं। तो ये दर्द भी इस पंक्ति में साथ थी। लेकिन देखिए होती क्या है कि इतिहासों की हर बड़ी लड़ाई में कुछ मक्कारी होती है, इतिहासों की हर बड़ी लड़ाई में कुछ मक्कारी होती है। पृथ्वीराज के विजय पथ पर जयचंद की गद्दारी होती है, पृथ्वीराज के विजय पथ पर जयचंद की गद्दारी होती है। और एक गरीब कह रहा है कि जिसको अपनी नहीं है इज्जत या जिसका खून खराब है, जिसकी, जिसको अपनी नहीं है इज्जत या जिसका खून खराब है, वो अपनी समझे, अपनी तो भूखमरी में भी खुददारी होती है, अपनी तो भूखमरी में भी खुददारी होती है। और ये जमातों के लिए जिन्होंने धर्म को बदनाम करने की कोशिश की कि कुछ तो समझा होता दिल्ली के इन जाहिल जमातों ने, कुछ तो समझा होता दिल्ली के इन जाहिल जमातों ने, पूरा देश जला रखा है बेबुनियादी जाहिल बातों ने, बनकर कलाम क्यों नहीं वतन को शौर्य दान दे सकते हो, बनकर कलाम क्यों नहीं वतन को शौर्य दान दे सकते हो, पूरा देश जला रखा है इन बुन, बु, बुन, बेबुनियादी जाहिल बातों ने, बनकर कलाम क्यों नहीं वतन को शौर्य दान दे सकते हो, केशव को भी विवश कर रखा है इन पागल शिशुपालों ने, केशव को भी विवश कर रखा है इन पागल शिशुपालों ने। तो ये सब मैंने लिखी थी।
आपकी पंक्तियाँ सच में प्रेरणादायक है। युवा वर्ग के लोग आपसे ज़रूर प्रेरणा लेंगे। और जो ये आप जमातियों के बारे में जो आपने बताया कि धर्म को बदनाम करने का किसी का भी कोई तात्पर्य नहीं होता है और ना ही हम किसी एक या दो या दस के कारण पूरे एक समुदाय को अपने घेरे में ले सकते हैं। तो ये कहीं ना कहीं गलत है कि हम किसी एक धर्म को विशेष तौर पर एक घेरे में ले लें और फिर उस पर चर्चा परिचर्चा करें। हालांकि आज के चर्चे में जो आपने कविता सुनाई, ये सच में हमारे युवाओं को प्रेरित करेगा। हमारे इस संकट की घड़ी में ऐसे मोटिवेशनल कविताओं की ज़रूरत है, हमारे समाज में ऐसे कवि की ज़रूरत है जो हमारे सामने युवाओं को प्रेरित करें। आगे से इस बात का ज़रूर हमारे देश, हमारे शहरवासी ख्याल रखेंगे कि सड़क पर ना निकलें, लॉकडाउन का पूर्णतः पालन करें। कोरोना युद्ध जीतना है हमें, इंडिया जीतेगा, कोरोना हारेगा, लेकिन इसके लिए आपको संयम बरतना पड़ेगा, आपको अपने घरों में रहना पड़ेगा, आपको अपने परिवार वालों के साथ साथ अपने देश का भी सोचना पड़ेगा।
हालांकि ये परिचर्चा आपके साथ बहुत बेहतरीन रही, आपने जो संदेश दिया मुझे लगता है कि हमारे शहर के युवा इस बात को समझेंगे और कहीं ना कहीं इस बात से इस बात का अमल करेंगे और देखेंगे कि देश में किस चीज़ की ज़रूरत है, अभी घर से नहीं निकलने की ज़रूरत है। आज हमारे साथ चर्चा में मौजूद युवा कवि नीतीश कुमार उपाध्याय ने जो संदेश दिया, मैं चाहता हूं हमारे शहरवासी इस चीज़ को समझें, सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का पालन करें और यही और यही सोच सिर्फ आपको कोरोना से जीता सकती है। ये युद्ध आप तभी जीत सकते हैं जब आप सरकारी गाइडलाइन का पूर्णतः पालन करेंगे। हालांकि ये परिचर्चा आपको कैसा लगा, हमारे युवा कवि द्वारा दिया गया संदेश आपको कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अगर यह video आप हमारे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यह video अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।